ताहिर असलम गोरा का नॉवल, Rang Mahal. कॉल बेल बजी तो उसने देखा कि बाहर ब्राइन खड़ा था। अंदर आने का नहीं कहोगी? उसने दरवाजे पर ही उसे रोक लेने पर शायका से इस्तफसार किया। कम ऑन कम ऑन, मैं वैसे हैरान थी कि तुम इस वक्त कैसे आए हो। तुम्हें कई दिनों से मिस कर रहा था। ये कहते हुए ब्राइन ने उसे होठों पर चूमा। शायका को ब्राइन की अचानक आमद और चूमने का अंदाज अच्छा लगा। उसने सोचा कि जिसके साथ जिस्मानी ताल्लुक उस्तवार हो चुका हो, उसके साथ दोस्ती कितनी फितरी और आसान हो जाती है। चलो आज किसी प्रोग्राम के बगैर नाइट क्लब चलते हैं। ये कहते हुए ब्राइन ने जब उसकी छातियों को मलना शुरू किया तो वो फ़कत यही कह सकी, पहले बिस्तर पर तो आओ। नहा धोकर जब दोनों अपार्टमेंट से बाहर निकले तो बदलते मौसम की हवाओं ने उसकी कुछ यादों और हिस्सों को जैसे बेदार सा किया, मगर उस पर जैसे ठीक से वाज़ेह न हो सका कि आखिर बदलती रुत उसे क्या याद दिलाना चाहती है। उसने जहन को खाली छोड़ते हुए ऊंची ऊंची इमारतों के ऊपर आसमान से ढलकती शाम को उतरते महसूस करना चाहा। उसे लगा कि जैसे शाम सर्दियों और बहार की मिली जुली हवाओं में कोई तैरता सा परिंदा हो। एक ऊंची इमारत की छत से निकलते धुएं पर निगाह पड़ने पर उसे अनजाने क्यों अपने गांव के भट्टे का धुआं लम्हे भर के लिए याद आया। उसके जहन ने लाशऊरी तौर पर इस मुमासलत को बेमानी जानते हुए उसके होठों पर बेइरादा मुस्कुराहट की बारीक लकीर छोड़ दी। ब्राइन ने इस मुस्कुराहट की वजह जाननी चाहिए। मुझे इस तरह की शामें अच्छी लगती हैं, उसने जवाब दिया। मौसम, इमारतों और मंजरनामे से हटकर उसने आसपास गुजरते लोगों पर तवज्जो देना शुरू कर दी। लोगों को यूं खरामा खरामा इधर उधर आते जाते देखकर सोचने लगी कि सारी दुनिया के लोग किस कदर मौसमों के रहमो करम पर होते हैं। एक जोड़ा अपने दो बच्चों को एक बड़ी सी बग्घी में चलाते पास से गुजरा तो उसका एक लम्हे में तमाम बातों से ध्यान हटकर खिलखिलाते बच्चों की तरफ चला गया। शायद मैं भी माँ बन जाने के बाद इस दुनिया में अपने इकलापे की तन्हाई के एहसास से बाहर निकल आऊं। उसे ब्राइन के साथ चलते यह एहसास भी हो रहा था कि जैसे उसके कदम इस शहर की सड़कों के साथ मानूस होते जा रहे हैं। फुटपाथ के दाएं हाथ यूनानी और अतालवी रेस्तरानों की एक कतार साथ साथ चली आ रही थी। बीच बीच में एक आध आइसक्रीम पार्लर और चंद एक कॉफ़ी शॉप्स भी आईं। उनमें से अक्सर वो थीं जहां वो वक्त मिलने पर बैठा करती थी। उन कॉफ़ी शॉप्स के अंदर झांकते हुए वो उन कोनों पर निगाह दौड़ाने लगी जहां वो बैठने को तरजीह दिया करती थी। अपनी रोज़ की देखी भाली जगहों के बीच गुजरते और उनके साथ अपनी वाबस्तगी को महसूस करते उसे ख्याल आया कि हो सकता है कि आइंदा चंद बरसों में उसके हाफजे की तख्ती पर इन जगहों की बातें और यादें इस तरह कंदा होकर वैसा ही नॉस्टैल्जिया बन जाएं जैसा नॉस्टैल्जिया उसका गांव और फिर इस्लामाबाद था। शायद जो चीज़ भी अपने गहरे नक्श छोड़े वही नॉस्टैल्जिया होता है। उसने ख्यालों और हवाओं की लहरों में खुद को बेसाख्ता छोड़ते हुए सोचा। ब्राइन की मौजूदगी उसे चलते फिरते तमाम लोगों के साथ जैसे जोड़ सी रही थी। उसने अपने दाएं हाथ से ब्राइन के बाएं हाथ को दबोच कर थाम लिया। क्लब में अभी ज्यादा गहमा गहमी नहीं थी। डीजे वाले अपनी तैयारियों में मगन थे। डांसिंग फ्लोर पर अभी कोई नहीं उतरा था। वो बार से बियर की दो बोतलें खरीद कर डांसिंग फ्लोर के गिर्द जंगले के साथ लगी मेज पर विराजमान हो गए। शायका ने बियर का पहला घूंट भरते हुए ख्याल किया कि उसे बियर के बजाय शैंपेन खरीदना चाहिए थी। फिर सोचने लगी कि इससे क्या फर्क पड़ता है, उसे तो किसी भी अल्कोहलिक मशरूब का जायका अच्छा नहीं लगता था। उसने मार्था की पार्टियों से एक आध ड्रिंक सामने रख कर बैठने का हुनर सीख लिया था। लगता है कि आज तो तुम ठीक ठाक हाय हो, ब्राइन ने एक ही हल्ले में आधी बियर को चढ़ा जाने के बाद कहा। वो जवाबन फकत मुस्कुरा दी। कुछ खाओगी? ब्राइन ने मेन्यू कार्ड पर निगाह दौड़ाते हुए पूछा। हाँ, शायद हल्की फुल्की कोई भी चीज, शायद चिकन विंग्स। ऑर्डर देने के बाद ब्राइन ने आंखों से चश्मा उतार कर मेज की एक तरफ रखा। शायका ने उसको बगैर चश्मे के देखा तो यूं लगा कि जैसे कोई खिलंदड़ा लड़का एकदम से बूढ़े आदमी में ढल गया हो। आजकल क्या हो रहा है? शायका को अपने सवाल के अधूरे और खोखलेपन की जैसे गूंज सुनाई दी। सोचता हूं कि यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लूं। ब्राइन के चेहरे पर बदस्तूर संजीदगी तारी थी। हम्म। शायका को अब उसके संजीदा चेहरे के पस मंजर की वजह समझ आई। यूनिवर्सिटी में क्या करना चाहते हो? उसको ब्राइन के इरादों को जानने की जुस्तजू जैसे पहली बार हो रही थी। उसे लगा कि जैसे आज से पहले तक वो ब्राइन को फ़कत एक पार्टी बॉय ही समझ रही थी। मुझे हाल ही में इंकशाफ सा हुआ है कि मुझे इंटरनेशनल अफेयर्स में मास्टर्स करके फॉरेन सर्विस में जाना चाहिए। ब्राइन ने चश्मे को दोबारा आंखों पर चढ़ाते हुए मुस्कुरा कर कहा, यह इंटरनेशनल अफेयर्स पढ़ने का ख्याल तुम्हें मुझसे इंटरनेशनल अफेयर होने के बाद ही तो नहीं आया होगा? शायका ने शरारती आंखों पर गैर मुल्की लहजे की मुस्कुराती अंग्रेजी की तह जमाते हुए कहा, यकीनन ऐसा ही हुआ है। ब्राइन ने बाजू बढ़ाकर उसे कुर्सी से उठाकर डांसिंग फ्लोर की तरफ ले जाते हुए जवाब दिया। शायका को शक सा होने लगा कि जैसे आज की शाम उसकी जिंदगी में कोई बड़ी तब्दीलियां लाने वाली है। उसे लगा कि जैसे ब्राइन आज उसके साथ फ़कत डेट पर नहीं आया बल्कि एक कुर्बत देने आया है जिसके वास्ते वो तैयार भी नहीं थी और उसने ब्राइन के साथ कुर्बत पैदा करने का सोचा भी नहीं था। उस लड़के के साथ कोई संजीदा ताल्लुक बनाने का ख्याल उसे कभी नहीं आया था, बल्कि वो तो आपस में ज़्यादा बातें भी नहीं किया करते थे, सिर्फ मौका मिलने पर सेक्स किया करते थे। उसके साथ सेक्स के मनाजिर जहन में आते ही वो डांसिंग फ्लोर पर उसके साथ चिमट गई।
ब्राइन ने इस वारफ्तगी के साथ उसे भींचा कि उसका जी चाहा कि वो उसे लेकर फौरन घर भाग जाए। उसे ख्याल आया कि सेक्स के लिए इतनी भी बेताबी नहीं होनी चाहिए। अभी घर से वो सेक्स ही तो करके आए थे। डांसिंग फ्लोर पर जमघटा सा लगता जा रहा था। उसे दूसरे कोने में नीली फर्टाडो के गाने प्रोमिस्कस पर अपने कूल्हे मटकाते हुए मार्था और मार्क नजर आए। ब्रायन और शायका पर नजर पड़ते ही वो उनकी तरफ बढ़े। चारों नाचते हुए एक दूसरे के साथ बगलगीर हुए। शायका को यूं लग रहा था कि जैसे वो सब एक खानदान है। ये क्लब, इसके बाहर की सड़कें, सड़कों के पार उसके अपार्टमेंट की बिल्डिंग, उसके काम की जगह, रास्ते में पड़ने वाली कॉफ़ी शॉप्स, साल भर के दौरान आने जाने वाले सारे मौसम और सड़कों गलियों में नजर आने वाले कई मानूस चेहरे अचानक उसमें एक नए मुल्क की अजनबियत का एहसास खत्म करने लगे। इंसान भी कैसा सोशल एनिमल है। उसे स्कूल में किसी किताब के अंदर पढ़ा जुमला याद आया, लेकिन उसके जहन में स्कूल और किताब का खाका बिल्कुल नहीं उभरा। वो चारों अब बैठने के लिए एक ही मेज की तरफ बढ़े। रेफ्यूजी बोर्ड की अदालत में बैठी शायका सोच रही थी कि बिलाखिर वो दिन आ ही गया जिसका उसे कब से इंतजार था। अभी रेफ्यूजी जज कमरे में नहीं आए थे। उसका वकील कागजों के पुलंदे को दुरुस्त कर रहा था। प्रोसिक्यूटर अपनी फाइलों को तरतीब दे रहा था। वो खाली उस जहन अपनी तवज्जो जजों और प्रोसिक्यूटर के मुमकिना सवालों के जवाबात पर मरकूज करने की कोशिश कर रही थी, जिनका सामना करने की उसके वकील ने उसे तैयारी करवा रखी थी। थोड़ी देर बाद दो खवातीन जज कमरे में दाखिल हुईं। किसी मर्द, खुसूसन मुसलमान मर्द जज के ना आने पर उसने इत्मीनान का सांस लिया। उसने चंद एक मुसलमान जजों के बारे में सुन रखा था कि वो मुसलमान औरतों के रेफ्यूजी क्लेम को आसानी से तस्लीम नहीं करते थे। जजों की इजाज़त से उसके वकील ने उसका केस पेश किया, जिसके मुताबिक उसको पाकिस्तान जाने की सूरत में जान का खतरा था। उसके वकील की जानिब से केस पढ़े जाने के बाद प्रोसिक्यूटर ने अपनी कार्रवाई की इजाज़त चाहिए। शायका सांस रोके अब प्रोसिक्यूटर की तरफ मुतवज्जा थी। तुम पर पाकिस्तान में किसी ने आज तक जानलेवा हमला नहीं किया, लिहाजा तुम कैसे कह सकती हो कि पाकिस्तान जाने पर तुम्हारी जान को कोई खतरा हो सकता है? प्रोसिक्यूटर का पहला सवाल ही काफ़ी तीखा था, जिसके लिए अगरचे उसके वकील ने उसकी खूब तैयारी करवा रखी है। वकील ने उसे साफ बताया हुआ था कि केस की कामयाबी के लिए ज़रूरी है कि वो अपने ऊपर होने वाले किसी जानलेवा नौइयत के हमले की कहानी बनाए। उसने एक ऐसी कहानी गढ़ भी रखी थी, लेकिन आज उसका ये कहानी सुनाने को जी आमादा न हुआ, बल्कि वो जवाबन प्रोसिक्यूटर से सवाल कुना हुई, क्या तुमने पाकिस्तान में ऑनर किलिंग की कहानियां कभी नहीं पढ़ी? मगर तुम्हारा तो ऑनर किलिंग का मामला नहीं था। प्रोसिक्यूटर ने उसके सवाल को नज़रअंदाज करते हुए कहा, मैं इसकी वजाहत यूं करती हूँ कि मेरा यहाँ पर एक बॉयफ्रेंड है जिससे ताल्लुक़ का मैं डंके की चोट पर ऐलान करती हूँ। तुम समझते हो कि पाकिस्तान के इस्लामी और ज़मींदारी निज़ाम में मेरा ये ऐलान मोहब्बत मुझे वहाँ ज़िंदा रहने देगा?
उसने ये कहते हुए दोनों जजों की तरफ देखा जो बज़ाहिर उसकी दलील से काफ़ी मुतासिर दिखाई दी। उसका वकील इशारों किनायों में अभी भी ये पैगाम देने की कोशिश कर रहा था कि वो गढ़ा गढ़ाया वाक़या सुनाओ जो कानून की किताब के मुताबिक होना बहुत ज़रूरी है। तो क्या तुम तस्लीम करते हो कि तुम पर पाकिस्तान में ऐसा कोई हमला नहीं हुआ जिसका तुमने अपने केस में जिक्र किया है? प्रोसिक्यूटर ने उसके जज्बाती बयान से बेनियाज होकर पूछा। उसे अचानक एहसास हुआ कि उसने तो एक ऐसा वाक़या अपने केस में लिखा हुआ था, लिहाजा उसे न दोहराने का मतलब तो अपने केस को मुकम्मल तौर पर ख़राब करना था। उसके वकील और दोनों जजों की निगाहें उस पर लगी थीं। उसने सोचा कि वो रटा रटाया वाक़या बयान करना ही पड़ेगा। उसे अपनी आवाज़ टूटती हुई सुनाई दी। उस वाक़े को मैं कैसे भूल सकती हूँ, मगर मैं तो तुम्हें यह एहसास दिलाने की कोशिश कर रही थी। मेरे टोरंटो में रहने और अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी गुजारने के फ़ैसले ही मेरे ख़ानदान और शायद इस सोसाइटी के लिए ऐसे संगीन जुर्म हैं जिनकी बुनियाद पर मेरी ज़ात किसी माफ़ी के लायक नहीं रही। उसने देखा कि उसके वकील ने जैसे इस वजाहत पर सुख का सांस लिया हो। एक जज ने झुककर कुछ लिखना शुरू कर दिया। उसे लगा कि जैसे प्रोसिक्यूटर भी उससे कुछ ऐसा ही जवाब चाहता था। उसने अब हल्के फुल्के सवालात शुरू कर दिए। थोड़ी देर बाद प्रोसिक्यूटर ने अपनी कार्रवाई ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। करीब आध पौन घंटे की कार्रवाई के बाद दोनों जज खवातीन पिछले कमरे में चली गईं। इस वक्फे में उसके वकील ने उसे हौसला दिलाया कि फैसला उसके हक में ही होता नजर आ रहा है। जब दोनों जज वापस लौटी तो उन्होंने फैसला सुनाते हुए शायका सादिक को बोर्ड की तरफ से रेफ्यूजी कबूल करने की नवेद दी। शायका ने फैसला सुनते ही अपनी आंखें बंद कर लीं और उसके गालों पर किसी फिल्मी सीन की तरह दो आंसू बह निकले। अपने वकील से गले मिलकर और प्रोसिक्यूटर का शुक्रिया अदा करके रेफ्यूजी अदालत से बाहर निकली तो टोरंटो की सड़कों पर इमारतों, आते जाते लोगों, ट्रैफिक और आसमान के साथ उसे अपनी आशनाई बहुत देर पा महसूस हुई। अब मुझे कोई इस मुल्क से बाहर नहीं निकाल सकता, यह अब मेरा मुल्क हो चुका है। उसने मुट्ठियों में अपने बैग के दस्ते को दबोचते हुए नारा सा लगाना चाहा, मगर मैंने तो शुरू दिन से इस मुल्क को अपना लिया था और मुझे हमेशा यकीन था कि ये मुल्क भी मुझे अपना लेगा। उसने दोबारा इर्द गिर्द नजरें फैलाकर देखा तो ख्याल आया कि वो दो साल में ही इन गलियों और सड़कों से कितनी मानूस हो गई है। शायद पंद्रह बीस बरस बाद यहाँ की गलियां कूचे भी मेरे नॉस्टैल्जिया का वैसा ही हिस्सा बन जाएं जिस तरह मेरी जिंदगी के इब्तिदाई बाईस बरस बार बार मुझे अपनी तरफ पुकारते हैं। यूं तो वो खुद भी पढ़ना चाहती थी, मगर जब से ब्राइन पढ़ाई लिखाई की तरफ रागिब हुआ था उसने शायका को भी पढ़ने की तरगीब देना शुरू कर दी थी। उसने बिलाखिर यूनिवर्सिटी में एजुकेशन के शोबे के मास्टर्स प्रोग्राम में दाखिला ले लिया।
पढ़ने लिखने के लिए सरकारी कर्जा मिल जाने पर उसे पढ़ना आसान लग रहा था। अब उसने अपने काम को कुल वक्ती से कम करके जुज़ वक्ती कर दिया था। उसे कैंपस में पहले रोज इस्लामाबाद की यूनिवर्सिटी शिद्दत से याद आई। मार्गला की पहाड़ियों के बीच बने उस कैंपस का माहौल शुरू शुरू में उसे बहुत तिलिस्माती लगता था। लंबी राहदारियों के बीच चलते वो जैसे उड़ रही होती थी। वैसी ही कैफियत उसे अपने इस नए कैंपस में महसूस हुई। अलबत्ता इर्द गिर्द का माहौल बहुत फ़र्क था। वहाँ लड़कों और लड़कियों की अलग अलग टोलियाँ मुख्तलिफ जगहों पर यूं खड़ी होती थीं जैसे एक दूसरे को ताड़ने के लिए मोर्चा जन हो, जबकि यहाँ पर ऐसी कोई भी बात नहीं थी। उसे इस्लामाबाद की यूनिवर्सिटी में फातिमा और कामरान वगैरह की मशहूर टोली याद आई, जिसमें यूं तो लड़के और लड़कियां एक साथ होते थे, मगर उसे हमेशा यूं लगता था कि जैसे वो जाली लहजों में एक दूसरे से बातें करते रहते थे। इस तरह के और मिक्स्ड ग्रुप भी उसे बनावटी से लगते थे। यहाँ कनाडा में सबसे बड़ा मंजरनामा कसीरुस सकाफती गिरोहों का था। उसे यूं लगता था कि जैसे ये यूनिवर्सिटी ना हो बल्कि अक़वाम मुत्तहिदा का कोई फेस्टिवल हो। अरबी, रूसी, चीनी, ईरानी, पाकिस्तानी, हिंदुस्तानी, लातीनी, अमरीकी, गरज दुनिया भर के चेहरे हर तरफ नजर आ रहे होते। मशरक़ी यूरोप से लेकर अमरीका तक की सभी गोरी अकवाम भी इस फेस्टिवल का हिस्सा थीं। यूं तो शायका को नस्लों की ये सारी रंगारंगी गलियों बाजारों में भी दिखाई देती थी, मगर यूनिवर्सिटी के अहाते में इन मुख्तलिफ सकाफतों की टोलियां मुआशरे की बढ़ती कसीर सकाफती सूरत हाल को और भी वाज़ेह कर रही थी। उसे इस मल्टी कल्चरलिज्म में सबसे दिलचस्प ग्रुप वो लगते थे जो दाढ़ी वाले नौजवानों और हिजाब वाली लड़कियों पर मुश्तमिल थे। उन ग्रुपों के अपने अंदर एक और तरह का मल्टी कल्चरलिज्म था। अरबों की अपनी टोलियां थीं, सोमाली अपने गिरोहों में बटे हुए थे, अफगानी अपने तौर पर अलग अलग फिरते थे, पाकिस्तानियों के अपने जत्थे थे। अलबत्ता दाढ़ियों और हिजाबों वाले मुसलमानों में नुमायां पाकिस्तानी ही नजर आते थे। शायका की पहली दोस्त एक कोलंबियाई लड़की बनी जिसका नाम मलीसा था। फिर उन दोनों की दोस्ती एक तुर्क लड़की से हो गई। जल्द ही तुर्क लड़की आइसोल का ईरानी बॉयफ्रेंड भी उनके ग्रुप का हिस्सा बन गया। मलीसा ने देखते ही देखते एक गोरे लड़के डेरेक के साथ ताल्लुक बना लिया। यूं शायका का अपना ग्रुप अच्छा खासा कसीरुस सकाफती बन गया। उसकी क्लास में दो पाकिस्तानी खवातीन और एक अधेड़ उम्र का पाकिस्तानी मर्द भी था। ये तीनों लोग पाकिस्तान में टीचर होने का दावा करते थे और अब यहाँ स्कूलों में पढ़ाने के मुतमन्नी थे। नेज़ ये अपने लिबास और चाल ढाल में रोशन ख्याल से नजर आते थे। एक रोज सुल्ताना रिजवी ने शायका के साथ कैफेटेरिया में बैठे पाकिस्तानी हालात पर गुफ्तगू छेड़ दी। एक तरफ वो तालिबान की मजम्मत कर रही थी और दूसरी तरफ पाकिस्तान की खस्ता हाली की जिम्मेदारी मगरिबी मीडिया और ममालिक पर डालते हुए ये साबित करने की कोशिश कर रही थी कि मगरिबी दुनिया इस्लाम के खौफ में न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि तमाम इस्लामी दुनिया को तबाह बर्बाद करने की मनसूबाबंदी कर रही है। शायका के लिए ऐसे नाम निहाद रोशन ख्याल हम वतनों की मुहमल और गैर मंतकी बातें कोई नई शय न थीं।
इसीलिए मैं इन अहमकाना बहसों और बातों से दूर रहती हूँ, मगर कभी कभार उन्हें सुनना भी ज़रूरी है ताकि हाफजा ताज़ा होता रहे कि इक्कीसवीं सदी में भी हमारे सोचने और तज्जिया करने का अंदाज़ कितना बेहुदा है। उसने अपनी क्लास फेलो के पुरएतमाद चेहरे पर नजरें दौड़ाते हुए सोचा। उसे याद आया कि उसने कल ही इंटरनेट पर पाकिस्तान के एक मारूफ अखबार के कई सीनियर कॉलम नवीसों के कॉलमों में ऐसे अहमकाना कंफ्यूज ख्यालात को पढ़ा था। वो अपने कॉलेज के ज़माने में उन मारूफ लिखारियों के नामों से बहुत मरूब हुआ करती थी, लेकिन अब उसे उनकी तहरीरें पढ़कर बयक वक्त गुस्सा और हंसी आती थी कि भला ये किस दुनिया में बसते हैं। इससे पहले कि शायका रुखसाना की बातों से बोर होती, उनके एक और Pakistani class fellow mister Javed Malik उनकी मेज़ पर अपना बस्ता घुमाते आ धमके। खवातीन, क्या आज क्लास नहीं है? मौसूफ ने बेतकल्लुफाना लहजे की जैसे अदाकारी करते हुए पूछा। आपको पता होगा, हम तो ऐसे ही गप्पे हाँक रही हैं, रुखसाना ने जवाब दिया। मेरा ख्याल है अभी तीस मिनट पड़े हैं, शायका ने घड़ी देखते हुए कहा। क्या बात है, आप हम पाकिस्तानियों से दूर दूर क्यों भागती हैं? जावेद ने शायका को बराह रास्त मुखातिब किया। आज मैंने इनको पकड़ ही लिया, रुखसाना हंसी। अरे ऐसी कोई बात नहीं, शायका ने खुश अखलाकी से वजाहत करना चाहिए। वैसे परेशान ना हो, अच्छा ही करती हैं। अब की बार जावेद ने शायका को हौसला देने के अंदाज में कहा और फिर अचानक बराबर की मेज पर बैठी हिजाब ओढ़े एक अरब लड़की और उसके गोरे दोस्त को नाकिदाना नजरों से देखा। जावेद को उनकी तरफ देखते देखकर रुखसाना और शायका की नजरें भी उधर को उठी। अरे यार, हमारे यहाँ मल्टीकल्चरलिज्म के भी बड़े बड़े ड्रामे हैं। हमारे बराबर के अपार्टमेंट में एक पाकिस्तानी हिजाबन बच्ची आकर एक गोरे के साथ रहने लगी। मेरी बीवी को बहुत हैरत थी कि शायद मजहबी लिबादे में लिपटी ये लड़की ऐसा दोहरा खेल क्यों खेल रही है। जावेद मलिक ने अचानक एक कहानी छेड़ दी। अरे भाई, वो लड़की भी इंसान है आखिर। अगर उसके बाप या भाई ने उस पर हिजाब लाद दिया तो इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं कि उसके कोई जज्बात नहीं। रुखसाना के इस जवाब ने शायका को तसल्ली दी कि उसकी ये पाकिस्तानी क्लास फेलो कम अज़ कम इंसानी जज्बात का एहतराम तो करती है। अरे भाई, मुझे या मेरी बीवी को उसके फितरी इंसानी जज्बात पर कोई एतराज़ नहीं, और हम उसके अब्बा या भाई वगैरह के जज्बात व ख़यालात को भी समझ सकते हैं। मगर यहाँ तो बात दूसरी है। वो अपने भाई या बाप के जब्र के साए तले नहीं रह रही, क्योंकि उसने मेरी बीवी को बताया था कि उसका कोई भाई सिरे से है ही नहीं और उसका बाप भी कई साल पहले फौत हो चुका है। बकौल उसके वो ये हिजाब अपनी मर्जी से पहनती है। मेरी बीवी ने एक दिन उसे बिल्डिंग की राहदारी में मुलाकात के दौरान बातों बातों में ये भी कहा था कि हिजाब नाम की कोई शय कुछ साल पहले तक तो पाकिस्तान में नहीं होती थी। पाकिस्तान में तो सीधा सादा दुपट्टा होता था। जावेद मलिक जैसे पूरी कहानी सुनाने पर तुला हुआ था। फिर उसने मेरी बीवी को यह भी बताया था कि उसे पाकिस्तान के तौर अतवार का कुछ ज़्यादा अंदाज़ा नहीं, क्योंकि वो तो वहाँ कभी रही ही नहीं थी। उसके बकौल उसने हिजाब तो अपने ग्रुप की कुछ मुसलमान लड़कियों की देखा देखी जिद में लेना शुरू किया था।
अब वो उसकी आदी हो चुकी थी और उसे उतारना अपनी शान के खिलाफ समझती थी। Here you go, Rukhsana ने अंग्रेजी के मुख्तसर स्लैंग को जोशीले अंदाज के साथ इस्तेमाल करते हुए जावेद को टोका। मजीद दिलचस्प बात सुनो, जावेद ने भी अपनी रवानी को बरकरार रखा। मेरी बीवी ये भी दरियाफ्त कर चुकी है कि वो गोरा लड़का उस हिजाबन के साथ शादी रचाने जा रहा है और इस्लाम कबूल करने की तैयारियां कर रहा है। ओ मैन, नथिंग न्यू। रुखसाना ने फिर चार लफ्ज अंग्रेजी में बोलकर जावेद को वक्फे का मौका देना चाहा। What do you mean? Javed ने रुखसाना की बात न समझते हुए उससे वजाहत तलब की। मेरा मतलब है हम मल्टी कल्चरलिज्म के ये ड्रामे भी खूब देख रहे हैं। तुम्हें याद है वो मशहूर बुरक़े वाली अरब लड़की जिसका भाई अफगानिस्तान में जिहाद करता हुआ पकड़ा गया था? वो और उसका भाई दोनों यहीं कनाडा में पैदा हुए थे। उसने अपने एक इंटरव्यू में कनाडा पर कुफ्र के इल्ज़ामात लगाते हुए उसे कितना बुरा भला कहा था। उसने हाल ही में पांचवी शादी यहाँ के किसी मेंबर पार्लियामेंट के बेटे के साथ की है। रुखसाना ने अब की बार अपनी मालूमात पेश की। बुरक़े समेत शायका ने पहली बार गुफ्तगू में बराह रास्त शिरकत की, अगरचे वो जावेद और रुखसाना की बातें मज़े ले लेकर सुन रही थी। हाँ जी, बुरक़े समेत। उसने अपने ताज़ा तरीन इंटरव्यू में भी अपनी आंखों को घुमा घुमा कर कनाडा में मौजूद हिजाब और बुरक़े के खिलाफ फ़िज़ा को ख़त्म करने पर जोर दिया था। What a fucking asshole. Canada में मुसलमानों को अगर कोई मसला हो सकता है तो इन्हीं फकिंग रिटायर्ड फैनेटिक्स से हो सकता है। रुखसाना की इन बातों से शायका को दोहरी हैरत हो रही थी कि एक तरफ तो रुखसाना रोशन ख्याली की रमज़ों से वाकफियत का मुजाहरा कर रही थी और दूसरी तरफ रिवायती मुसलमानों की तरह मगरिब को इस्लाम की बर्बादी का जिम्मेदार समझती थी। लगता है कि एक रिवाज सा चल पड़ा है इन नकाबनों हिजाबन लड़कियों की ऐसे गोरों से शादी करने का जो इस्लाम कबूल करने को तैयार हैं या फिर ऐसे लिबरलिज्म पर ढलने को तैयार हैं जिससे वो ये साबित करना चाहते हैं कि वो और उनके ख़ानदान मुसलमानों के लिए इंतहाई रवादारी का रवैया रखते हैं। मगर जो चीज़ मुझे परेशान करती है वो ये कि क्या मुसलमान फ़कत बुरक़ों, हिजाबों और बेढंगे दाढ़ियों वाले ही होते हैं? मेरी तरह आपकी तरह नॉर्मल नज़र आने वाले नहीं होते। मगर ये मगरबी मीडिया की भी ख़राबी है कि वो मुसलमान इन बेढंगे दाढ़ियों, बुरक़ों और हिजाबों वालों को ही समझते हैं। जावेद मलिक ने कहानी ख़त्म करके इस पर तबसरा शुरू कर दिया, जिससे शायका बहुत मरूब हो रही थी। आज से पहले वो जावेद मलिक को एक रिवायती सा पाकिस्तानी समझती आ रही थी। मैं भी आपको एक दिलचस्प दास्तान सुनाती हूँ। अब की बार रुखसाना अपनी पिटारी से एक किस्सा निकालती नजर आई। मिसिसागा मुंतकिल होने से दो साल पहले मैं टोरंटो डाउनटाउन की एक बिल्डिंग में रहा करती थी। वहां मुझ पर एक गोरे ने आते जाते डोरे डालने शुरू कर दिए। मैं उसकी अलैक सलैक का रूखा सूखा जवाब दे देती थी।
एक रोज़ उसने लॉबी में रोक कर बात करने के लिए वक्त मांगा। मैंने कहा, यहीं बोलो, क्या कहना चाहते हो? पूछने लगा, मेरे साथ डेट पर चलोगी? मैंने जवाब दिया कि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं, क्योंकि वो मुझे कभी भी पसंद नहीं था। मेरे इनकार को सुनकर वो काफ़ी मायूस नजर आया। मुझे ऐसे ही तजस्सुस हुआ कि ज़रा मालूम करूं कि वो एक देसी लड़की के साथ क्यों डेट करना चाहता है। मेरे पूछने पर उसने बताया कि उसे मुसलमान लड़की के साथ डेट करने की बहुत तमन्ना है। मैंने इसकी वजह पूछी तो कहने लगा कि उसे अपनी साबका गर्लफ्रेंड से शदीद नफरत थी, क्योंकि वो ड्रिंक बहुत करती थी और उसके बकौल उसकी गर्लफ्रेंड ने दो तीन मजीद बॉयफ्रेंड्स रख छोड़े थे। उसने मुझे ये भी कहा कि उसने सुन रखा है कि मुसलमान लड़कियां अपने शौहरों के साथ बहुत मुखलिस होती हैं। मैंने पूछा कि क्या वो भी अपनी मुसलमान गर्लफ्रेंड के साथ इतना ही दयानतदार होगा? मेरे ये कहने पर उसका चेहरा जज्बात से लाल हो गया। कहने लगा कि मुझे एक बार कोई मुसलमान लड़की मिल तो जाए, वो मुझे जो कहेगी करने को तैयार हो जाऊंगा। मैं उसकी खातिर मुसलमान हो जाऊंगा, अगर ज़रूरत पड़ी तो उसकी खातिर जिहाद करने फ़िलिस्तीन चला जाऊंगा। मैंने उसे टोका कि भला बीच में फ़िलिस्तीन कहाँ से आ गया। कहने लगा, पिछले हफ्ते वो टोरंटो में हमास की हिमायत और इसराइलियों की मुखालफत के ख़िलाफ़ एक एहतजाजी जलसे में गया था। वहाँ हिजाब पहने अरबनें उसे इतनी भली लगी थीं कि उसने उनकी तवज्जो हासिल करने की खातिर इसराइल के ख़िलाफ़ खूब नारे लगाए थे। यहाँ तक पहुंचकर रुखसाना की हंसी छूट पड़ी। शायका भी कहकहा लगाकर हंस पड़ी। जावेद मलिक ने मुस्कुराते हुए एक और दास्तान छेड़ना चाहिए, मगर रुखसाना ने उसे रोकते हुए कहा, मलिक साहब पूरी बात तो सुनो। वो फिर मुझे बताने लगा कि इसराइलियों के ख़िलाफ़ उसके जोश व जज्बे को देखकर जलसे की एक मुंतज़िम औरत ने उसे अपना नंबर भी दिया और ताकीद की कि वो बाकायदगी से उनके जलसों में शिरकत किया करे। उसका मज़ीद दावा था कि चंद और लड़कियों ने भी उस पर खुसूसी तवज्जो दी, लेकिन वो कई हफ्तों से मेरी नकलो हरकत पर नज़र रखे हुए था और चाहता था कि मैं उसके साथ डेट पर चलूं। रुखसाना ने फिर एकदम से हंसना शुरू कर दिया। इतना मुखलिस शख्स तो शायद तुम्हें अपनों में भी न मिले। आखिर उसके साथ डेट पर जाने में हरज ही क्या था। शायका ने जावेद की मौजूदगी को नज़रअंदाज करते हुए गपशप में लड़कियों की इश्क माशूकी का जायका लाते हुए कहा, आई नो आई नो। जवाबन रुखसाना ने यह लफ्ज़ कई बार दोहराने के बाद अपना मुद्दा बयान किया। असल में मेरी तो शादी होने वाली है। खैर आगे तो सुनो। मेरे साफ इनकार के चंद महीनों बाद मैंने एक दिन उसे दाढ़ी बढ़ाए और अरबी चोगा पहने देखा। पहले तो मैं उसे पहचान न सकी। वो बिल्डिंग की लॉबी में खड़ा किसी का इंतजार कर रहा था। इतने में बगली सीढ़ियों से उतरती एक हिजाबन फिलिस्तीनी शक्ल सूरत की लड़की नजर आई। मुझ पर नजर पड़ते ही अब की बार उसने अस्सलाम अलैकुम कहा तो मेरी हंसी छूटने लगी, जिसे मैंने बमुश्किल रोका। उसने उस लड़की का तारुफ करवाते हुए बताया कि उन्होंने पिछले हफ्ते शादी कर ली है। रुखसाना ने यूं लंबी सांस खींची जैसे दास्तान अब जाकर कहीं मुकम्मल हुई हो।
शायका भी इस किस्से से महजूज हो रही थी। उसने जावेद मलिक की तरफ देखा तो वो मुस्कुराते हुए जैसे कोई नई बात छेड़ना चाह रहा था। मेरा ख्याल है कि हमें अब क्लास की तरफ चलना चाहिए, अगले पीरियड का वक्त हुआ चाहता है। शायका ने घड़ी पर नजर दौड़ाते हुए बैग उठाया। लेक्चर सुनते हुए भी उसका ध्यान कैफे में होने वाली गुफ्तगू पर ही था। वो सोचने लगी कि क्या ब्राइन भी उसे देसी जानकर या मुसलमान समझकर उसके बारे में संजीदा हो रहा है, मगर फिर उसने खुद ही अपने सवाल को रद्द कर दिया कि नहीं, शायद ऐसा नहीं। उसे वो दिन याद आने लगे जब मार्था की पार्टी में उसकी ब्राइन से मुलाकात हुई थी। उसके और ब्राइन के दरमियान तो बस पार्टियों का ताल्लुक था जो अब आहिस्ता आहिस्ता उनसियत में बदलता नजर आ रहा था। लफ्ज़ उनसियत जहन में आने पर वो खुद ही मुस्कुराई। शुक्र है इश्क जैसा घटिया और फिल्मी लफ्ज़ जहन में नहीं आया। उसे उनसियत इश्क से कहीं ज्यादा पायदार लफ्ज़ लगा। पास बैठी मलीसा ने शायका को कहीं गुमसुम देखकर टहोका दिया। शायका जवाबन मुस्कुराई और अपनी तवज्जो को वापस लेक्चर की तरफ लाने लगी।
आप मेरे नॉवल Al-Bakistan, मोहलत, रंग महल, एक नामुकम्मल ज़िंदगी, Covid Ke Dinoun ka Multiculturalism और मेरी नज़मों की किताब मंज़र आंखों में ठहरे रहते हैं YouTube और Spotify में सुन सकते हैं। जल्द ही ये किताबें ऑडिबल के प्लेटफॉर्म पर भी दस्तयाब होंगी। ये किताबें उर्दू और हिंदी में पब्लिश हो चुकी हैं। इसके साथ साथ मेरी Autobiography: Pakistan mein ek Hindustani को भी आप YouTube पर सुन रहे हैं। ये किताब भी जल्द ही मुकम्मल होने के बाद पब्लिश हो जाएगी।